जोरदार शुरुआत करते हैं। So very warm welcome to all of you to self selection board. मेरा नाम है Shubham Varshney and my aim is take you one step towards your uniform. चलिए मुलाकात करते हैं पहले क्वेश्चन से। What the theme of Indian Air Force Day 2023? 2023 में होने वाले इंडियन AIRFORCE की थीम क्या थी भाई साहब? इसका पावर आंसर है air power beyond the boundaries. याद रखें, air power beyond the boundaries. 8 अक्टूबर को इसका जन्म हुआ था भैया। एक्चुअली क्या होता है कि जो AIRFORCE डे मनाया जाता है वो इसके जन्मदिन पे मनाया जाता है। जन्मदिन क्या हुआ था, मतलब बर्थडे हुआ था। बर्थडे बर्थडे के सेंस में क्या होता है कि जो AIRFORCE है हमारी, उस AIRFORCE ने यहां पर 8 अक्टूबर को जन्म लिया था, तब उसका नाम था रॉयल इंडियन AIRFORCE. ठीक है, तो भैया रॉयल इंडियन AIRFORCE ने जन्म लिया था 8 अक्टूबर 1932 को। तो याद रखो, अपनी गर्लफ्रेंड का नाम बर्थडे याद रखो ना रखो, इसका नंबर जरूर याद रखें, मतलब इसका नाम जरूर याद रखें। चलिए एक बात और, अगर आज की तारीख में मैं आपसे पूछ लूं कि who is the air chief marshal, दोबारा पूछता हूं, एयर चीफ मार्शल कौन है आपके? इनको मिला है पीवीएसएम, एवीएसएम, वीएम, एडीसी मिला रखा है। भैया ये जनाब है कौन? इनका एक खास बात बताऊं, इनकी फाइटर स्ट्रीम थी भैया, फाइटर पायलट रह चुके हैं ये। तो भाई साहब बताइए इनका नाम क्या है? तो इनका नाम क्या है भाई साहब? Air chief marshal V R Chaudhari, ठीक है ना। इनका नाम ये है, इनका नाम रट लीजिए। और मुझे कमेंट सेक्शन में अभी बताओ कि ARMY के चीफ का नाम क्या है और NAVY के चीफ का नाम क्या है। फटाफट कमेंट सेक्शन में बताएंगे फटाफट तेजी से। भाई साहब बहुत ही सिंपल सवाल है, आपको पता होना चाहिए ये। और ये नेशनल डिफेंस एकेडमी के एक्स एलुमनाई रह चुके हैं, ध्यान रखें इस बात को। जल्दी से भाई, वॉइस एकदम क्लियर है ना? Volume all set, thank you मेरी जान। चलो सुनील, मेरे हिसाब से यार तेरे उसमें ही दिक्कत आ रही है, वैसे किसी को दिक्कत आ नहीं रही है। और कोई ऐसा तो नहीं है भाई ऑडियो वीडियो का इशू आ रखा हो? जल्दी बोल दो भाई। सुनू क्या मैं एक बार? अरे एकदम बढ़िया आवाज आ रही है भाई, एकदम बढ़िया आवाज आ रही है, एकदम बढ़िया आवाज आ रही है, मैंने चेक कर लिया, कोई दिक्कत नहीं है। चलो भाई अगला सवाल जरा देखिए जरा। अगले सवाल से पहले ना हम ना इंडियन AIRFORCE की जो 2023 में जितनी भी एक्सरसाइज हुई है एक बार वो और देख लेते हैं। देखो भाई, एक्सरसाइज गरुड़ हुई थी फ्रांस के साथ, ईस्टर्न ब्रिज हुई थी ओमान के साथ, सियाम, सियाम याद करो भैया पहली बार हुई है, सियाम भारत हुई है थाईलैंड के साथ, डेजर्ट ईगल यूनाइटेड स्टेट अरब के मतलब यूएई के साथ हुई है, रेड फ्लैग हुई है भैया यूनाइटेड स्टेट के साथ, डेजर्ट नाइट होती है भैया फ्रांस के साथ। अब भैया देखो आंसर मैंने तुम्हारे सामने रख दिया, मैच द फॉलोइंग है, बता दो भैया किसके साथ क्या है। ठीक है, चलो तुम्हारे लिए थोड़ा आसान करता हूं मैं इसमें, थोड़ा अगर तुमको लिखना है मुझे बताओ। यहाँ पर 1 लिख दिया, यहाँ पर 2 लिख दिया, यहाँ पर 3 लिख दिया, यहाँ पर 4 लिख दिया, यहाँ 5 लिख दिया, यहाँ 6 लिख दिया। A B C D E F. जल्दी बताएंगे मैच द फॉलोइंग में कौन सा आंसर किसका है। अगर आप ध्यान से देखिए डेजर्ट नाइट यहाँ पर लिखा था, डेजर्ट नाइट है फ्रांस का, बिल्कुल सही बात। ठीक है, अब यहाँ पर दूसरा है भैया सैम भारत। सैम भारत मैंने पहली बार बताया, पहली बार आया भाई साहब, ये है थाईलैंड का, बहुत बढ़िया बात है। गरुणा किसका है? गरुणा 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 है भैया फ्रांस की है यहाँ पर, गरुणा यहाँ पर फ्रांस की आ गई, France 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 France, यहाँ पर फ्रांस आ गया। ठीक है, इसके बाद डेजर्ट ईगल किसका है भाई साहब? डेजर्ट ईगल है भाई साहब यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का है भाई साहब, तो यहाँ पर यूएई आ गया। यहाँ पर ईस्टर्न ब्रिज किसका भाई साहब?
ईस्टर्न ब्रिज है भाई साहब ओमान का, ओमान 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 आ गया भाई साहब। अगर आप थोड़ा नोटिस करेंगे ना, ये चैट जीपीटी की मदद से बनाए गए हैं। और रेड फ्लैग किसका भाई साहब? यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जल्दी से सब लोग फटाफट जवाब देंगे तेजी से। बिल्कुल, बहुत लोगों ने तेजी से जवाब दिया है, बहुत बढ़िया। अगला सवाल आपके सामने है, which country is developing the iron beam missile? भाई साहब ये न्यूज में बहुत रही थी। Defence system, iron beam defence system किसका है भाई साहब? इसराइल का है। बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही कमाल का है ये। आयरन बीम जो होता है डायरेक्टली एनर्जी लेजर सिस्टम होता है, इसमें ना कोई मिसाइल नहीं निकलती है, कोई मतलब गो, गोलियां तोपे कुछ नहीं निकलनी है भाई साहब, लेजर से उड़ाता है, लेजर से। सोचो असला बारूद कितना बचा लिया उसने, दोबारा हमारी बात समझ लो, असला बारूद कितना बचा लिया उसने, सिर्फ लेजर से उड़ा देता है। रेंज है इसकी सात किलोमीटर। पर भाई साहब हो सकता है ये एग्जाम में ना आए, क्योंकि जो चीज न्यूज में बहुत ज्यादा पॉपुलर होती है ज्यादातर वो नहीं आती, पर आने के लिए मैं बता दिया इसराइल का है। क्लियर है? अब आपसे एक सवाल है मेरा, क्या ये इसराइल की जो मिसाइल है आयरन बीम, क्या ये इसराइल ने बनाई है या यूनाइटेड स्टेट में बनाई है? दोबारा सवाल बोलता हूं मैं, ये इसराइल ने बनाई है या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका ने बनाई है? जल्दी कमेंट सेक्शन में डालेंगे फटाफट सब लोग। क्या लगता है किसने बनाई है? डालो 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 डालो। अच्छा, इसके मीनवाइल ना हम एक बात और करेंगे, <clears throat> क्योंकि इसराइल की बात आई है तो न्यूज में इसराइल से रिलेटेड दो तीन बातें आएंगी जो आपको पता होनी चाहिए। पहली बात तो भाई, एकमात्र सी, एकमात्र सी जो दो कंट्री शेयर कर रहे हैं और जो दुनिया का सबसे ज्यादा सॉल्टेड सी है, सॉल्टेड सी है, सॉल्टेड कौन सा है वो? वो डेड सी है। जॉर्डन भी इसको शेयर कर रहा है, इसराइल भी इसे शेयर कर रहा है। क्या मेरी बात क्लियर है? दोबारा बोल रहा हूं मैं, ध्यान सुनेंगे। जॉर्डन भी इसे शेयर कर रहा है, इसराइल भी शेयर कर रहा है। दुनिया का सबसे नमकीन सी है ये। सवाल आपके सामने है, which of the following salted sea in the world, सबसे ज्यादा नमकीन समुद्र का पानी कहां पर है? जल्दी बताएंगे कमेंट सेक्शन में फटाफट तेजी से, जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे। बोलो मेरी जान, जल्दी बोलो। डेड सी, बिल्कुल बात बात समझ में आ रही है। दूसरी बात ये, Mediterranean sea, Mediterranean sea, Mediterranean sea कौन सी स्ट्रिप को टच कर रहा है? मेडिटेरेनियन सी कौन सी स्ट्रिप को टच कर रहा है? इसका नाम है गाजा। मेडिटेरेनियन सी कौन सी स्ट्रिप को टच कर रहा है? ध्यान से रखो भाई, गाजा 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 गाजा। बात समझ में आ रही है? हाँ सर, गाजा आ रही है, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात। चलिए अगले देखते हैं अगला सवाल। एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 2023 जो एक मल्टीनेशनल मिलिट्री एक्सरसाइज थी, वो भैया किसकी है? देखो भाई, नॉर्मली जो ये जो एक्सरसाइज है ये 20 कंट्री के बीच में हुई थी, ये इजिप्ट ने कंडक्ट करी थी। एक्सरसाइज है ब्राइट स्टार 2023, इसमें इंडियन AIRFORCE का एक पार्टिसिपेशन था, ये आपको याद रखना है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? एक्सरसाइज ब्राइट स्टार, क्या मेरी बात क्लियर है? बिल्कुल सही बात, आपको समझ में आ रही होगी बात। अच्छा देखो भाई, इसमें क्वेश्चन मैंने थोड़ा मिस हो गया है, पर मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ। एक संप्रीति नाम की एक्सरसाइज आपने सुनी होगी, संप्रीति नाम की एक्सरसाइज है, हम बांग्लादेश के साथ हर साल करते हैं, पर उसके साथ ना कई सारी मिलिट्री एक्सरसाइज है वो भी है। ठीक है, मेरी बात ध्यान सुने।
एक है हैंड इन हैंड, ध्यान सुनना मेरी बात, हाथ से हाथ मिलाया पर चाइना ने हाथ काट लिया, तो याद रहेगा कि भैया एक मिलिट्री एक्सरसाइज जो कि हम करते हैं चाइना के साथ वो है हैंड इन हैंड। हमने हाथ मिलाया, हाथ काटने वाला काम कौन करता है? चाइना। सूरज की पहली, पहली किरण ईस्टर्न साइड में कौन सी कंट्री पे आती है? वो है नेपाल। ऐसे ही याद करो, सूर्य किरण। अगला है संप्रीति, मैं तेरा प्यारा दोस्त हूं, तो संप्रीति मतलब होता है मैं तेरा प्यारा दोस्त हूं। प्यारा दोस्त हम क्यों हैं बांग्लादेश के, कोई बता सकता है? अबे आजादी दिलाई थी भाई, बात समझ में आ रही है। मित्र शक्ति, भाई साहब चाइना ने जब धोखा दे दिया तो भैया इसका प्यारा दोस्त कौन दिखाएगा? इंडिया दिखाएगा। तो अपनी मित्र शक्ति दिखाने के लिए श्रीलंका ने नाम रख दिया मित्र शक्ति, अपनी दोस्ती सबसे बढ़िया। बात समझ में आ रही है। अच्छा, हरिमाऊ शक्ति, हरे मतलब एवरग्रीन रहे हमारी शक्ति या मतलब दोस्ती, तो भैया फ्रांस है। और एक बात सच भी है, फ्रांस और हमारी दोस्ती एवरग्रीन है। अगर आपने सुना हो 1999 के टाइम में जब परमाणु विस्फोट अटल बिहारी वाजपेयी साहब ने किया था, तो एकमात्र कंट्री जिसने हमारा विरोध नहीं किया, जो कि वीटो पावर रखता है, वो है फ्रांस। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगर फ्रांस ने भी उस वक्त वीटो पावर कर दी होती, यूएस ने तो कर दिया था, चाइना ने भी कर दिया था, बाकी कंट्रीज ने भी कर दिया था, और इसने भी कर दिया होता तो भाई साहब हो सकता है न्यूक्लियर पावर आज हमारे पास नहीं होते। ये बहुत बड़ी बात होती है, क्लियर है। अगर कोई भी वीटो कंट्री आपके खिलाफ उतर जाए तो भाई समझ लो, खिलाफ मतलब आपके फेवर में उतर जाए, सॉरी आपके फेवर में उतर जाए तो आपको बचाया जा सकता है, क्लियर है। तो आई थिंक यहां तक की बात समझ में आ रही होगी, जल्दी बताएंगे फटाफट। हैंड इन हैंड पढ़ा, सूर्य किरण पढ़ा, संप्रीति पढ़ा, मित्र शक्ति पढ़ा, हरिमाऊ पढ़ा, विन बैक्स पढ़ते हैं। विन बैक्स में वियतनाम और बी फॉर भारत, और ये एक्सरसाइज तो वियतनाम के साथ करने वाली एक्सरसाइज को वियतनाम मतलब विन बैक्स कहा जाता है। अगली भैया इक्विरेंट, इक्विरेंट वर्ड का मतलब भी फ्रेंड ही होता है, इसका मतलब भी फ्रेंड होता है। आप सोचो मालदीव का कोई दोस्त है क्या? श्रीलंका है? नहीं है भाई साहब, श्रीलंका बिल्कुल भी दोस्त नहीं है। और कोई दोस्त है? कोई दोस्त नहीं है। तो एकमात्र दोस्त कौन है? इंडिया है। तो मालदीव का एकमात्र दोस्त कौन है? इंडिया है, और इसे हम कहते हैं इक्विरेंट। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जल्दी बताएंगे। बिल्कुल बात तेजी से बताएंगे, एकदम तेजी से कमेंट सेक्शन में जाएंगे। अभी भाई साहब इसकी वो कराऊंगा, match the following, match the following आएंगे सारी एक साथ कराऊंगा, ध्यान से सुनते जाओ, एकदम ध्यान सुनो। हमने कर लिया ये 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 ये। अब आते हैं भाई साहब कॉर्पोरेट। कॉर्पोरेट एक्सरसाइज जो होती है वो इंडोनेशिया के साथ होती है, ठीक है। अब इसके बाद है अल नाग। नाग का मिलता है, नाग का मिलता है ओमान में मिलता है। टकले के सिर पे रखा है नाग, टकले के सिर पे रखा है नाग, आपको ऐसे करना है याद, मेरी बात समझ रही? टकले के सिर पे रखा है नाग, ये होता है ओमान। बात ध्यान सुनेंगे। धर्मा गार्डन, देखो भैया जापान अपनी ARMY को ARMY नहीं कह सकता, उसे गार्डन कहते हैं, इसलिए हम कहते हैं धर्मा गार्डन कहां मिलेगी? जापान में। मैत्री मतलब भैया दोस्ती कर ले, मैत्री ट्री के ऊपर बैठ के कर रहे हैं दोस्ती, ट्री के ऊपर बैठ के कर रहे हैं दोस्ती। कौन है? एक है थाईलैंड की गर्लफ्रेंड और एक हो तुम। बात समझ में आ रही है? थोड़ा रोमांटिक मोड बन रहा है यहाँ पर, थाईलैंड, क्लियर है। अगला है प्रबल दोस्तियक। प्रबल दोस्तियक क्या होता है? दोस्ती की बात करी जा रही है कजाकिस्तान के साथ, ठीक है। तो दोस्ती डायरेक्ट वर्ड किसमें आ रहा है? कजाकिस्तान के साथ। आई थिंक मुझे ये बात समझ में आ रही होगी। हमारी दोस्ती कागज पे पहली बार लिखी गई, हमारी दोस्ती कागज पे पहली बार लिखी गई, that's called Kazakhstan. I think याद हो रहा है। यहां तक कोई ऐसा है जो आपको याद ना हो रहा हो? जल्दी बताएंगे फटाफट तेजी से।
कोई ऐसा है जो आपको याद ना हो तो इसे बताएंगे फटाफट। ओके, आई थिंक सभी को याद हो रहा है, बहुत ही बढ़िया। लैमाइट, लैमाइट लैमाइट किसके साथ है भाई साहब? सेशेल्स। ये थोड़ा मुश्किल है, मैं भाई साहब ऐसे कहूंगा सेशेल मतलब शेल आपका देखो, आपने देखा होगा शेल कुछ ऐसा दिखता है, मुझसे शेल नहीं बनना, ऐसा कुछ शेल दिखता है, राइट। शेल में डाला नींबू, शेल में क्या डाला? नींबू, नींबू डाला नींबू आपने, और that's called shell, that's called lamite. क्या मेरी बात समझ में आ रही कि नहीं आ रही? हाँ सर बिल्कुल आ रही है। बोल्ड कुरुक्षेत्र, बोल्ड कुरुक्षेत्र, कुरुक्षेत्र में लड़ाई करी किसके साथ? सिंगापुर के साथ। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अगला है खंजर, खंजर किर्गिस्तान। ये आई थिंक बहुत ही आसान है, कोई दिक्कत की बात है नहीं। क्या मेरी बात क्लियर है? चलो अब मेरे को फटाफट से बताएंगे सब लोग, मैच द फॉलोइंग करेंगे, जल्दी बताएंगे, ये तुम्हारे लिए, जल्दी बताओ इसका आंसर क्या होगा, तेज बताएंगे। सेशेल्स किसके साथ है? अगर आप शेल पे डाला था लेमन, शेल पे डाला था lemon, oh my god this is the I, ये आ गया आंसर। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? अब बी का बताओ, मालदीव का था, मालदीव का एकमात्र दोस्त कौन है? हिंदुस्तान। इसका आंसर क्या था? इक्वेरिन, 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 इक्वेरिन कहाँ भाई, इक्वेरिन कहाँ भाई, इक्वेरिन कहाँ, ये रहा भाई इक्वेरिन, ये रहा इक्वेरिन। थाईलैंड, थाईलैंड के साथ बैठा था ट्री पे, थाईलैंड के साथ बैठा ट्री हुआ था रोमांटिक मामला, इसके साथ क्या था मामला? अरे कहाँ गया मैत्री, मैत्री कहाँ गया? मैत्री, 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 मैत्री कहाँ मैत्री? मैत्री भाग गया क्या भाई? तुम बताओ, मैत्री तो मुझे दिख नहीं रहा यहाँ पे। हाँ ये रहा, ये रहा, ये लास्ट में। इंडोनेशिया, इंडोनेशिया के साथ क्या था भैया? ये कॉर्पोरेट, कॉर्पोरेट था, कारपेट, कारपेट बिछा रखा था हमने, ये रहा भैया कारपेट, ये रहा। श्रीलंका का भैया एक दोस्त कौन है? हम है, हम है। तो भैया इज्जत देगा नहीं देगा जल्दी बताओ, इज्जत देगा नहीं देगा जल्दी बताओ। यहां पर देख के बताओ भाई साहब श्रीलंका के साथ क्या था भैया? मित्र शक्ति, मित्र की शक्ति बता रहा भैया। चाइना तो भैया चला गया था। फ्रांस, फ्रांस के साथ क्या है? ओ सॉरी, ये यहां पर आना है। फ्रांस के साथ क्या है हमारा भैया? फ्रांस के साथ हमारा क्या है मामला भाई? फ्रांस के साथ मुझे याद नहीं आ रहा, तुम बता दो भाई, मैं इतना नहीं बता पाऊंगा मैं। फ्रांस के साथ बताओ, ये मैं मिटा दूं थोड़ा, गिच पिच गिच पिच हो रहा है। फ्रांस के साथ क्या था भाई? फ्रांस की दोस्ती क्या है? एवरग्रीन है कि नहीं है जल्दी बताओ। तो हर हर करके होगा वर्ड, हर हर, अरे हरी माओ शक्ति देखो ये रहा। वियतनाम के साथ क्या था? विनबैक्स, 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 ये रहा भाई विनबैक्स। नेपाल के साथ क्या था? सूर्यकिरण, ये रहा सूर्यकिरण। बांग्लादेश के साथ क्या थी हमारी? थी भैया दोस्ती पक्की वाली थी ना, संप्रीति, संप्रीति करके याद आ रहा है मुझे, संप्रीति करके, संप्रीति है कहीं यहाँ पर? ये रही संप्रीति। कागज पे लिखी गई थी हमारी दोस्ती, कागज पे लिखी गई थी हमारी दोस्ती, किर्गिस्तान, किर्गिज, और ये खंजर, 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 खंजर से खून निकाल के भैया उसको कलम इस्तेमाल किया था। मंगोलिया, मंगोलिया की थी हमने? मंगोलिया तो नहीं की थी हमने, अपना आप ही उड़ के आ गया मंगोलिया। चलो उड़ के आ गया, आ गया, मैं क्या कर सकता हूँ। चलो कजाकिस्तान के साथ क्या था? कजाकिस्तान के साथ क्या था भाई साहब? कजाकिस्तान, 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 कजाकिस्तान की दोस्ती में कोई खास बात थी? जल्दी बताओ क्या थी कजाकिस्तान की दोस्ती के साथ खास बात? कौन बताएगा भाई साहब? दोस्त तक एक्सरसाइज प्रबल दोस्त तक। जापान की दोस्ती में क्या था? गार्डियन लिखा होता था, गार्डियन, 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 ये रहा गार्डियन। सिंगापुर क्या था? कुरुक्षेत्र वाली कहानी थी, ये रही सर कुरुक्षेत्र वाली कहानी। ओमान के साथ क्या था? ओमान, हाँ सांप, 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 कोबरा, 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 कोबरा वाला की कुछ कहानी थी यार। कोबरा कहाँ गया भाई साहब? कोबरा कहाँ मर गया?
अल नाग ये रहा, China hand in hand, hand in hand कहां मर गया, अबे कहां मर गया, ये रहा। क्या भैया सारी मैच द फॉलोइंग सही हो गई है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, सबको बात क्लियर है? जल्दी बोलो, जल्दी बताओ, सबकी बात सेट है? देखो भाई सारी एक्सरसाइज करा दी मेरे को। अब मुझे बताओ जिमैक्स किसकी है? जिमैक्स, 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 जिमैक्स मिलिट्री एक्सरसाइज किसके साथ कंडक्ट की जाती है? क्या ये जापान के साथ है? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज की फुल फॉर्म यही कहूं, जापान इंडिया मैरीटाइम एक्सरसाइज, बिल्कुल भाई साहब यही है Japan maritime Indian maritime exercise. और भाई साहब ये हुई कहां थी, हुई कहां थी, हुई कहां थी भाई साहब ये देख लो, ये हुई थी विशाखापट्टनम में। कहां हुई थी? विशाखापट्टनम में। आई थिंक बात क्लियर हो गई है, कोई बड़ी बात नहीं है। अगली बात है एशियन चैंपियन ट्रॉफी में वुमेन्स हॉकी में 2023 में कौन जीता? दोबारा पूछ रहा हूं मैं, एशिया चैंपियन ट्रॉफी हुई थी, ठीक है। अब भाई साहब उसमें कौन जीता? भाई साहब उसमें जीता इंडिया, इंडिया ने जीता भाई साहब, और बहुत बड़ी बात है। और ये आएगा एग्जाम में, दोबारा बोल रहा हूं एग्जाम में आएगा। हराया किसको ये भी आएगा, फाइव जीरो से हराया भाई साहब, कमाल की जीत थी, मारने नहीं दिया, फाइव जीरो से हराया वो रिपब्लिक ऑफ कोरिया, वो जो वो है ना तुम्हारा नाटा सा, क्या नाम है, प्योंगयांग वाला जो, क्या नाम है, नाम भूल गया उसका मैं, वही बंदा ये, क्लियर है। अगला देखो जो बायलैटरल एक्सरसाइज हुई है, मेरी बात ध्यान सुनेंगे बच्चे, बायलैटरल एक्सरसाइज जो हुई है, बायलैटरल एक्सरसाइज एक हुई है बोंगो सागर। देखो बोंगो में बोंगो मतलब बांग्लादेश, बांग्लादेश की बात कर रही है, और ये बांग्लादेश के साथ हुई है ये इंडियन NAVY की एक्सरसाइज। कहां पर हुई है? आंसर है बे ऑफ बंगाल। भैया दोनों तरफ से मैंने कोशिश की है, साउथ नॉर्थ ये बता दो, नॉर्थ बे ऑफ बंगाल में हुई है भैया, ज्यादा स्पेसिफिक हो गया तो नॉर्थ बे ऑफ बंगाल में। क्या मेरी बात क्लियर है? जल्दी बताएंगे। अविनाश बेटा नो क्यों लिख रहा है? ऑल ओके थी जिंदगी में? ओके ओके बेटा, जो लोग कमेंट नहीं कर रहे हैं सांप लगेगा तुम्हारे घर में, सांप आएगा, मैं बता रहा हूं तुम्हें। कमेंट सबका आना चाहिए, जिसका कमेंट नहीं आएगा उसको पाप चढ़ेगा, बता दिया मैंने अभी। हाँ तुम सोओगे रात में नीचे सांप आ जाएगा, मैं बता रहा हूँ। तुम कहोगे सर रात में ऐसी की बातें क्यों कर रहे हो? भाई मैं बात ऐसी करता हूँ जब तुम कमेंट नहीं करते तो। तो कमेंट करो भैया सब लोग, सब लोगों का कमेंट आना चाहिए। अगला है भाई साहब स्पोर्ट्स की बात करेंगे। The most grand slam title 2023 में किसने जीते हैं? सारे के सारे ग्रैंड स्लैम टाइटल भाई किसने जीते हैं? इस आदमी की शक्ल देखो भाई साहब, इस आदमी का जो नाम है इसका नाम है नोवाक जोकोविक। और पूछ लिया जाता है भाई साहब कौन सी कंट्री से? सर्बिया से। भाई कहां से? सर्बिया से। इसने चाहे हार्ड हो, क्ले हो, ग्रास हो, हार्ड हो, कोई भी हो, उसने जीता है। जरा देख लो, हार्ड टेनिस कोर्ट ब्लू रंग का होता है, हार्ड टेनिस कोर्ट ब्लू रंग का होता है, ग्रास वाला तो ग्रास है ही, ठीक है, और कारपेट वाले में ऑरेंज कलर होता है, आपने देखा होगा मिट्टी मिट्टी होती है, और क्ले में आपको पता ही है। अब मेरी बात ध्यान सुनो, एक और बात है, ध्यान से देखो, ध्यान से। सबसे पहले जब टूर्नामेंट स्टार्ट होता है तो ऑस्ट्रेलियन ओपन से होता है, और ये एक हार्ड वाला होता है। हार्ड वाला कौन सा है? ब्लू रंग, याद आ गई बात, हाँ हाँ। फिर उसके बाद क्या होता है, ये फ्रेंच ओपन होता है। फ्रेंच ओपन कौन से रंग का होता है? रेड क्ले, याद है, मिट्टी मिट्टी, हाँ मिट्टी मिट्टी, क्लियर है। उसके बाद होता है विंबलडन ओपन। विंबलडन ओपन का होता है घास पे, और लास्ट होता है यूएस ओपन। यूएस ओपन होता है हार्ड पे, मतलब ब्लू पे। आई थिंक मेरी बात समझ में आई कि नहीं आई? जल्दी बताओ फटाफट, तेईस से।
बात क्लियर है कि नहीं क्लियर है? एक और बात मैं बताता हूँ, बहुत ही कमाल की, आपको पता होना चाहिए। देखो कुछ ना जो टीम प्लेयर वाले गेम होते हैं, टीम इवेंट होते हैं, तो उनके ना नाम याद होने चाहिए, चाहे आपको वो ना पता हो किसने जीता। डेविस कप दो अगर आदमी एक साथ खेल रहे हैं तो हम डेविस कप कहते हैं। अगर किंग्स कप होता है, किंग कप होता है जैसे वुमेन्स में होता है ये, होपमैन कप होता है जिसमें औरत और आदमी मिक्स में खेल रहे हैं, लेवर कप होता है जिसमें आदमी एक साथ खेल रहे हैं, और यूनाइटेड कप होता है जिसमें मैन और औरत दोनों एक साथ खेल रहे हैं। क्या मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? जल्दी बताएंगे फटाफट तेजी से। एक बार फिर से देखें भैया, स्पोर्ट्स की बात की थी, इन इस आदमी की बात की थी, इस आदमी का नाम भैया मोटा मोटा यहाँ लिखा है, इसकी कंट्री का नाम यहाँ लिखा है। कंट्री लिखने के बाद भैया ना चार कोट पड़े, चार कोट में काम क्या पर है भाई साहब? ऑस्ट्रेलिया में हार्ड है, फ्रांस में रेड है, यूनाइटेड किंगडम में ग्रास है, यूनाइटेड स्टेट में हार्ड है। क्या मेरी बात समझ में आ रही? जल्दी बताएंगे, जल्दी बताएंगे। गोली की स्पीड से चल रहे हम लोग, कोशिश ये रहेगी भैया पूरा खत्म कर लें। मयंक कह रहा है स्क्रीन नहीं दिख रही, भाई तुम कैसी कैसी बातें कर रहे हो यार। भाई रिफ्रेश करो दिख जाएगी स्क्रीन, ऐसी थोड़ी ना बात होती है। अच्छा सब लोग अपनी जिंदगी का सबसे बड़ा दुख लिखो जरा, फिर मैं अपनी जिंदगी का दुख बताता हूँ। मेरी जिंदगी का सबसे बड़ा दुख आजकल जो चल रहा है ना वो ये चल रहा है कि मैं यूट्यूब से ना मेरी इनकम आनी बंद हो गई है। मतलब वैसे सब ठीक है, चैनल सही ग्रो कर रहा है, बट यूट्यूब ने कहा कि भैया हम नहीं दे रहे। अब हम इसकी तहकीकात में एक महीने से लगे हैं, भैया क्यों नहीं दे रहे, दे दो भैया हमारे पैसे दे दो। तो भैया अगर आप चाहते हैं हमें पैसे मिले तो अपना सपोर्ट दिखाएं लाइक करके, अपना सपोर्ट दिखाएं लाइक करके भाई साहब। चलिए आगे देखें जरा भाई साहब, एक बहुत ही प्यारा है दूरंड कप। दूरंड कप कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएट है? दोबारा बोलता हूं, दूरंड कप कौन से स्पोर्ट्स से एसोसिएट है? मुझे बताओ, इनके जूते देख के बताओ, जूते देख के बताओ भाई साहब कौन से स्पोर्ट्स के लग रहे हैं भाई साहब ये? क्या ये क्रिकेट खेलते हैं? इनके पास एक भी विकेट तो दिख नहीं रहा। क्या ये फुटबॉल खेलते हैं? हाँ सर फुटबॉल हो सकता है। देखो यहाँ पर एक ग्लव वाला कप है, गोल्डन ग्लव वाला कप भी है। And the right answer should be football. जल्दी बताओ। हाँ जी, right answer is football, football is the answer. Durand cup भाई साहब फुटबॉल के लिए बहुत ज्यादा जाना जाता है और ये आपको पता होना चाहिए। अब दूसरी बात, एक बात और है कि भाई साहब ये ये बताओ, Ranji trophy, Santosh trophy, Aga Khan cup, football, cricket, hockey, जल्दी बताओ फटाफट तेजी से, गोली से आंसर आना चाहिए एकदम। यार आवाज तो प्रॉपर आ रही है, आप गलत कह रहे हो आदित्य, आवाज तो मेरी जान प्रॉपर आ रही है एकदम मजे वाली। आदित्य भाई के अलावा किसी को स्लो आ रहा है क्या? जल्दी बताओ।
जल्दी बोलो, जल्दी जल्दी जल्दी। सब ओके तो एक बार ओके लिख दो भाई। ओके होना धरती पे बहुत जरूरी है। कुशाल कह रहा है सर सब बढ़िया चल रहा है, आप पढ़ाओ पढ़ाओ, तेजी से पढ़ाओ, बिल्कुल पढ़ा रहा हूँ। हाँ जी, सवाल यह था कि Ranji trophy, Santosh trophy, Aga Khan cup, ये भाई साहब ये जो ट्रॉफी होती है, ये ट्रॉफी भाई साहब किस खेल की है? रणजी ट्रॉफी तो भाई तुम्हें पता होगा क्रिकेट की है, तो वन का तो सी है, वन का तो सी है, वन का सी, वन का सी, वन का सी, वन का सी, वन का वन का सी कहाँ गया? ओ सॉरी, वन का बी, वन का बी, वन का बी, गलत बोल गया, वन का बी है, और भी है यहाँ पर भी वन का बी है। भाई साहब आगा खान कप कौन से खेल का है? घंटा नहीं पता तुमको, घंटा नहीं बताओ आगा खान कौन से खेल का है। भाई साहब जो आगा खान छोड़ो, तुम्हें मैं पता संतोष ट्रॉफी बताता हूँ, मेरे पापा ने मुझे बहुत मारा संतोष के नाम पे, ठीक है। संतोष ट्रॉफी है भाई साहब, सेकंड का आंसर जो है भाई साहब ए है फुटबॉल, ठीक है। पापा कहते हैं फुटबॉल खेल के मिलता है संतोष, सुकून मिलता है, सुकून, सुकून कौन से खेल को मिलता है? फुटबॉल खेल के मिलता है। तो भाई साहब यहाँ पर ए आ गया, और देखो ये वाला आंसर है। और आगा खान कप किसके लिए है? ये हॉकी के लिए, ठीक है। आगरा पे देखो भाई साहब, मैंने ऐसे याद किया, आगरा पे जो ताजमहल है वहां पर लगी है हॉकी। देखो भाई साहब ऐसे लगी है हॉकी, इमेजिन कर लो भाई साहब, आगरा में ताजमहल के ऊपर लगी है हॉकी, तो आपको याद रहेगा भैया आगा खान कप हॉकी से है। और संतोष करना सीखो भाई साहब, संतोष करना सीखो। संतोष मतलब, मतलब क्या कहते हैं उसे, नाम भूल गए यार हम, संतोष को क्या कहते हैं, मतलब ठीक है ऑल गुड है, मतलब जो चाहिए, जो जो चीज मिल रही है उसमें खुश हैं आप, उसे हम संतोष कहते हैं, ठीक है। आगे देखिए, Irani trophy, Santosh trophy, Azlan Shah cup. देखो भाई साहब संतोष ट्रॉफी यहां पढ़ाई थी, यहां पर भी आ गई। अब बता दो, अब तो मैं बताना होगा आंसर, तुम्हारे पे पूरा दावोदार है, जल्दी बताओ आंसर क्या होगा भैया। इसका आंसर तो फुटबॉल है, सेकंड का आंसर ए है, सेकंड का आंसर है, ओ माय गॉड एक ही तो आंसर है, ये रहा आंसर मिल गया। देखो भाई साहब ऐसी सीरियल का क्वेश्चन, एक क्वेश्चन रिपीट हो गया। हमेशा याद रखो, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, मौका मिल रहा है आपको जीएस करने का, कोई सी भी एग्जाम की उठा लो, हर जगह सेम मिलती है, थोड़ी बहुत सिमिलैरिटी होती है, थोड़े बहुत डिफरेंसेस होते हैं, आपको इस बात का ध्यान रखना है। क्लियर है? अब देखो CDS में ऐसे मैच द फॉलोइंग वाले क्वेश्चन आने लगे हैं, आपको पता हो तो। क्लियर है? चलो आगे देखेंगे भैया, वुमेन प्रीमियर लीग हुई थी, डब्ल्यूपीएल हुई थी, उसमें किसने जीता भाई साहब? पहले पहला सवाल ये कि वुमेन प्रीमियर लीग जो हुई है वो आ, कितनी बार हो चुकी है? एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, जल्दी बताएंगे कमेंट सेक्शन में। एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार, कितनी बार हुई है भाई साहब? First time women premier league हुई है, जैसे आईपीएल होता है वैसे ही ये हुई है, और ये चीज मुंबई इंडियन ने जीती है। मुंबई इंडियन ने रनर अप रहा है दिल्ली कैपिटल, आपको याद रखना है, ये एग्जाम में आएगा, छपा छपा आएगा। बहुत बढ़िया। जब हम खेलों की बात करते हैं ना, तो जो AFCAT एग्जाम है या TA एग्जाम है, इनकी में कुछ खास बात होती है, या CDS की बात कर लें, आजकल CDS में भी आने लगा है, NDA में भी आने लगा है। ये लोग क्या करते हैं, हरामी पूछ लेते हैं भाई साहब ये वाला टर्मिनोलॉजी कौन से गेल से एसोसिएटेड है। जो सॉफ्ट सिग्नल है ना, ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है, ठीक है ना। इसमें क्या होता है, सॉफ्ट सिग्नल, भाई साहब हो सकता है क्रिकेट की नॉलेज मेरी आधी दूरी है तो भाई साहब गड़बड़ हो जाए तो माफ कर देना। सॉफ्ट सिग्नल में on the field umpire has to make a decision whether a batsman is out और not before referring to third umpire is known as soft signal. मतलब भाई साहब बिना थर्ड एम्पायर से बातचीत करे अपने आप ही डिसीजन लेने को सॉफ्ट सिग्नल कहते हैं। भाई साहब सही कह रहा हूं क्या, गलत तो नहीं कह रहा? ठीक है। तो right hand batsman, left hand batsman, ये तो भाई साहब आसान है, मुझे लगता नहीं कोई दिक्कत आएगी। ये M R three sixty degree याद रखना, 360 डिग्री, ये क्या होता है, ये क्रिकेट से एसोसिएटेड है। मैं नहीं बताऊंगा भैया क्या है ये, बाद में डिटेल में बात नहीं करूंगा मैं, टाइम वेस्ट बहुत होता है। बट ये वाली बात दी किसने है, एल डी व्हीलर्स ने दी है M R three sixty degree player की। बात समझ में आ रही है, ये बात आपको पता होता है, ठीक है। इसका मतलब कुछ नहीं होता यार, इसका मतलब होता है 360 डिग्री में कहीं भी मारो, 360 डिग्री में कहीं भी मारो, उठा के बल्ला घुमा के मारो, ठीक है। हैंड क्रिकेट आपको पता होगा, बॉक्स क्रिकेट लीग आपको पता होगा, आपका आपको ना ये पता होना गोल्डन डक, ये एग्जाम में आया है। गोल्डन डक कौन से खेल से एसोसिएटेड है भाई साहब, क्रिकेट में। इसमें क्या होता है कि जब बैट्समैन पहली बॉल पे आता है ना तो वो आउट हो जाता है। अगर आप कभी यूट्यूब पे डालना type of ducks, type of ducks, तो चार टाइप की, चार टाइप की डक्स मिलेंगी। डक्स मतलब आउट होना, डक्स मतलब आउट होना, आउट होना, आउट होने को हम डक्स कहते हैं। क्लियर है। तो गोल्डन डक बहुत ही फेमस है, पहली बॉल पे आउट होने को गोल्डन डक्स कहते हैं। बाकी आपको पता होगा यॉर्कर, मेडन, एलबीडब्ल्यू, एज, डोली या बाउंड्री। अच्छा डोली नहीं पता होगा, ठीक है ना। डॉली मतलब होता है कि बिना किसी मेहनत के आपने कैच कर लिया उसे हम डॉली कहते हैं, ठीक है। बिना किसी मेहनत के आपने कैच कर लिया उसे हम डॉली कहते हैं। बाकी बीमर क्या होता है, बीमर में होता है it's a ball of the fast bowler which reaches the batsman spot without bouncing. बिना बाउंस करे बैट्समैन के पास पहुंचने को हम बीमर कहते हैं। क्लियर है। चलो यहां तक की बात हो गई। Who won the player tournament title of Asia Cup? Asia Cup 2023 हुआ था, उसमें भैया किसने जीत हासिल की है, किसको मिला है एशिया कप का टाइटल? तो भाई साहब ये मिला कुलदीप यादव को, कुलदीप यादव को मिला था, ठीक है, टूर्नामेंट टाइटल। एंड मोहम्मद जो सिराज भाई साहब हैं दूसरे, उनको मैन ऑफ द मैच मिला था, ठीक है, या प्लेयर ऑफ द मैच भी कह सकते हैं। मैन ऑफ द मैच और प्लेयर ऑफ द मैच सेम होता है, मेरी बात समझ रहे हैं। कुलदीप यादव को ये इसलिए मिला था क्योंकि 10 विकेट उखाड़े थे श्रीलंका के अगेंस्ट। दोबारा बोल रहा हूं, ध्यान सुनना मेरी बात। Which player of the tournament title in the Asia Cup, जिसको ये अवार्ड मिला है आपके सामने है, वह कुलदीप यादव साहब। 10 विकेट उन्होंने उखाड़े हैं और मोहम्मद सिराज भाई साहब प्लेयर ऑफ द मैच या मैन ऑफ द मैच के नाम से जाने जाते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है? मेरी फोटो ज्यादा बड़ी शो हो रही है, ओहो मेरी फोटो ज्यादा बड़ी, अरे कम कर दे रहा हूँ यार, कौन सी बड़ी बात है, इसे उठा के यहां ले आते हैं, बस अब नहीं आएगी दिक्कत। अभी ठीक है, अब दिक्कत नहीं आनी चाहिए, थोड़ी बहुत आ सकती है। चलो क्लियर है।
आगे देखें जरा, in which sports did the Ayush Shetty excel. भाई साहब ध्यान सुनना, आयुष शेट्टी ने पेन ना चल रहा हमारा, तुमने पेन को शराब लगा दिया। हाँ जी, आयुष शेट्टी नाम का आदमी है, उसने ब्रॉन्ज मेडल उठाया है 2023 में W F world junior championship से। अब बी डब्ल्यू क्या होता है, देखो भाई साहब बी डब्ल्यू एफ में ही आंसर छुपा था, वो था बैडमिंटन वर्ल्ड जूनियर चैंपियनशिप। तो पूछा जाता है आयुष शेट्टी साहब जो 19 साल के हैं, ब्रॉन्ज मेडल लेकर आए हैं, कौन से खेल से एसोसिएटेड हैं? तो भाई साहब वो हैं बैडमिंटन से। बिल्कुल सही सवाल, बिल्कुल एकदम सटीक, आपको पता होना चाहिए। अब जरा आगे देखते हैं जरा कुछ टर्मिनोलॉजी इसकी बताएं। देखो अगर तुमसे एल ए एल ए कर रहा है, ये एल ए एल ए कर रहा है, तो भाई साहब एल ए कहां पर है? बैडमिंटन में, और किसी खेल में आपको नहीं मिलेगा, तो एल ए एल ए यहां पर है, ठीक। उसमें एक वर्ड आता है कैरी और बर्ड। कैरी और bird one of the most popular है, ये आपसे पूछे जा सकते हैं कौन से खेल से एसोसिएटेड है, ये भी बैडमिंटन से एसोसिएटेड है। आई थिंक याद रहेगी बात, बिल्कुल क्लियर है। एक बार देखें, रिपीट में देखें। आयुष शेट्टी की बात हुई थी, शेट्टी साहब बैडमिंटन से, 19 साल के हैं, ठीक है। और यहाँ पर आपके पास एल ए एल ए और आपके पास बर्डी और कैरी वाले जो टर्मिनोलॉजी है ये आपके एग्जाम में आ सकते हैं। क्लियर है। अगला देखिए भैया, दो आदमी है सात्विक एंड चिराग, कौन से खेल से एसोसिएटेड है जल्दी बताओ। सात्विक चिराग कौन से खेल से एसोसिएटेड हैं, जल्दी बताएंगे फटाफट। ये भाई साहब एसोसिएटेड है बैडमिंटन से। इन्होंने क्या करा, ये जो छह छह चार खेल हैं, Swiss, Asia, Indonesia, Korea, Korea Open, ये चारों के चारों मान लिए। इन्होंने एक्चुअली चार के चार मेडल मान लिए, इस चक्कर में न्यूज में आ गए ये, तो बहुत बड़ी बात है और एग्जाम में आ सकते हैं। सात्विक चिराग कौन से खेल से एसोसिएटेड हैं? देखो इनके पीछे कोड भी बैडमिंटन का बना हुआ है। कौन से खेल से एसोसिएटेड है? बैडमिंटन, बैडमिंटन। अब पूछा जाता है कि बताओ इनमें से टेनिस का कौन है, बैडमिंटन का कौन है। देखो जरा, बैडमिंटन में स्विस है, एशिया, इंडोनेशिया है, कोरिया है, और यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया, फ्रेंच, विंबलडन, यूएस है। क्या आप डिफरेंस देख पा रहे हैं टेनिस और बैडमिंटन वाले में? जल्दी बताएंगे। टेनिस बैडमिंटन में देख पा रहे हैं डिफरेंस, जल्दी बताएं। बहुत ही सिंपल सी बात है, जल्दी बताएंगे। बोलो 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 बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, जल्दी बोलो। ओके, अगला सवाल है कि वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप 2023 में होती है और उसमें हमारे पास चार ऑप्शन होते हैं। भाई साहब कहाँ हुई है आप ये बताओ, वर्ल्ड एथलेटिक चैंपियनशिप। तो भाई साहब ये हुई है बुदापेस्ट हंगरी में। क्लियर है, बुदापेस्ट हंगरी। अब देखो यहां पर नीरज चोपड़ा साहब ने गोल्ड मेडल मार लिया, बट एक सवाल आएगा, एक सवाल आएगा जो आपको एग्जाम में बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इंपॉर्टेंट ये है नीरज चोपड़ा साहब का कि भाई साहब वो कितना लंबा थ्रो कर चुके हैं, उनका हाईएस्ट अचीवमेंट जो है बेस्ट थ्रो का कब है, वो अगर आप न्यूज में देखते होंगे तो न्यूज में आया भी है, न्यूज में आया भी है। क्लियर है, कितना है भाई साहब? 89.3।
क्लियर है? चलो, घर से जरा कॉल आ रही थी तो हमने शांत करा अपने घर वालों को बता के। चलिए, और हमारे ऊपर चूहे दौड़ रहे हैं, अगर आपको आवाज आ रही तो हमारी तरफ से उनको हाई कह दीजिए जी। चलिए, यहां तक की कहानी हुई। कहां थे हम? Okay, which of the following is the mascot of the 19 Asian Game 2023 Hangzhou China. Hangzhou China जो है उसमें 19th में कहां पर इसका मैस्कॉट कौन है भाई साहब? इसका मैस्कॉट पहली बार ऐसा हुआ है कि ये वही मैस्कॉट रोबोट बना। पहले जानवर बनते हैं, पर इस बार क्या बना है? रोबोट को बनाया गया है। और रोबोट का नाम क्या है? चेन चेन, ठीक है, चेन चेन कॉन्ग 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 एंड लियन लाइन, ठीक है। कौन सी कंट्री में हुआ है ये होस्ट? कौन सी कंट्री में होस्ट हुआ है ये? भाई साहब चाइना में हुआ है। तो चाइना में पहली बार जब एशियन गेम्स हुए तो किसी एनिमल को ना बना के रोबोट को बनाया गया। और रोबोट है, इसका नाम याद करो सी सी एल, ऐसे याद करो आपको ज्यादा आसानी से याद रहेगा। मेरी खुद जीभ लड़खड़ा जाती है अगर आपको नहीं पता है तो, जब मैं मुश्किल टर्म बोलता हूं तो भाई साहब याद रखें, चेन चेन कॉन्ग कॉन्ग एंड ले लाइन। क्लियर है? चलिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। कौन सी कंट्री ने FIH men hockey world cup जीता है? पहला सवाल ये, ये हॉकी वर्ल्ड कप हुआ कहां है? अगर आप ध्यान से देखेंगे पीछे लिखा हुआ है उड़ीसा में, भुवनेश्वर में हुआ। उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में हुआ है ये। कहां पर? उड़ीसा की कैपिटल भुवनेश्वर में हुआ है। जीता किसने? जर्मनी ने। किसको हरा के? बेल्जियम, बेल्जियम को हरा दिया था, ठीक है ना। अच्छा, हुआ क्या था कि इनका ना मैच टाई हो गया था 3-3 पे, फिर एक्स्ट्रा टाइम लेके फिर यहाँ पर शूटर वाला काम हुआ था, पेनल्टी शूट आउट से फैसला हुआ। तो बढ़िया बढ़िया मजेदार हुआ था वर्ल्ड कप यहाँ पर। मतलब इंडिया का क्रिकेट वर्ल्ड कप इतना अच्छा नहीं हुआ, पर हॉकी वाला कमाल हो गया, मतलब फाड़ दिया उन्होंने, ठीक है। अब ये आदमी है भाई साहब, इसके बारे में बताओ, मैं कुछ नहीं बताऊंगा। अगर तुमने इसका नाम नहीं जानते ना, तुम बहुत ही पापी आदमी हो, धरती पे तुमसे बड़ा कामचोर नहीं है। इसका इतना न्यूज़पेपर में आ चुका है ना ये आदमी, इसकी तुम्हें फोटो याद होनी चाहिए नाम के साथ। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ एकदम फटाफट गोली की स्पीड से। और मेरे पास लाइव का ऑप्शन कहां से आएगा? यहाँ पे लाइव का ऑप्शन नहीं आ रहा, बताओ। चलिए जी, चलो। हाँ जी, इनका नाम क्या है? इनका नाम ए है भैया, ए है इनका नाम, प्रज्ञानंदा है, आर प्रज्ञानंदा। और भाई साहब इन्होंने चेस वर्ल्ड कप 2023 में यंगेस्ट प्लेयर का खिताब जीता था। मतलब जीता क्या है, मतलब जीते बीते कुछ नहीं है, पर यंगेस्ट प्लेयर है जिन्होंने यहाँ पर पार्टिसिपेट, मतलब पार्टिसिपेशन किया था। दोबारा बोल रहा हूं, पार्टिसिपेट यंगेस्ट प्लेयर का किया था। अब भैया इनकी एक कहानी और है।
ये आदमी की बहन भी है एक, इस लड़के की बहन भी है, और ये दोनों खेलते हैं चेस। इस लड़की का नाम है वैशाली। इसने क्या हुआ इस साल, क्या हुआ कि 2019 में तो एक बार जीती थी, उसके बाद सेकंड टाइम इस बार जीती है कतर ओपन के अंदर, अक्टूबर के अंदर। क्लियर है? तो इसलिए वैशाली भी न्यूज में बहुत आई। दोनों भाई बहन बहुत बड़े ग्रैंड मास्टर है, चेस ही खेलते रहते हैं पूरे दिन। क्लियर है? अब एक बात, अगर आपको ये फोटो याद नहीं है तो मैं बता रहा हूं, जिंदगी झंड है, हद झंड है, हद। ठीक है। अब भाई साहब ये आदमी है मैग्नस, मैग्नस कार्लसन। यहां पर क्या है, ये, ये है वन रैंकर। अगर आप आज की तारीख में इसकी फोटो देखोगे ना तो ये आपको शराबी, नशेड़ी, ड्रगेस सब दिखेगा आपको, सब सब दिखेगा आपको। ठीक है, यहां पर देखो इसका नाम भी लिखा हुआ है मैग्नस कार्लसन। अब इसका जो मुकाबला हुआ यंगेस्ट चेस प्लेयर से हुआ। क्या हुआ? यंगेस्ट चेस प्लेयर से। और ऐसा लग रहा था कि ये जनाब जीत जाएंगे, जो यंगेस्ट वाले हिंदुस्तानी है ये जीत जाएंगे, मैग्नस कार्लसन को हरा देंगे, क्योंकि मैग्नस कार्लसन को आजकल सुनने में आया था ड्रग्स व्रग्स की एडिक्शन हो चुकी है बहुत बुरी वाली। और ये आए भी जब टूर्नामेंट में आए थे तो लेट आए थे थोड़ा, जहां तक मुझे याद आ रहा है। ठीक है, तो भाई साहब लग रहा था, बट उल्टा हो गया पासा। पासा ये हुआ कि मैग्नस कार्लसन ने फाइनली हरा दिया इनको, यंगेस्ट प्लेयर को। बट उन्होंने बताया कि काफी टफ था मैच और उन्होंने सोचा नहीं था कि इतना टफ हो जाएगा। क्लियर है? नाउ एक चीज और, अजरबैजान न्यूज में बना था इसी कारण से। अजरबैजान न्यूज में बना था क्योंकि ये पूरा का पूरा मैच अजरबैजान में हुआ था। अजरबैजान की कैपिटल बाकू में हुआ था। क्लियर है? बाकू में आपको लार्जेस्ट सिटी है, ठीक है, ऑन द कैस्पियन सी। उनका जो बाकू है ना, ध्यान सुनो, बाकू जो कैपिटल है वो कैस्पियन सी पे है, ये आपको याद होना चाहिए। कहां पर है? कैस्पियन सी पे। मैप नहीं दिखा पाऊंगा, लगाना रह गया है, पर आई थिंक आपको याद रहेगा। क्लियर है? जल्दी बताएंगे फटाफट। समझ में आ रही है बात मैं क्या कह रहा हूं? चलो जी चलो आगे बढ़ते हैं जरा। वेरी गुड वेरी गुड, काफियों को याद है, काफियों को याद नहीं है भाई साहब। चलो यहां से आगे चलते हैं। अगला कंट्री, विच कंट्री वॉन 2023 का स्क्वॉश वर्ल्ड कप? 2023 का स्क्वॉश वर्ल्ड कप किसने जीता है? The right answer is Egypt. Egypt ने जीता है। क्लियर है? तमिलनाडु में हुआ था। पहले एक टाइम कभी होता था स्क्वॉश को ना इंडिया में इज्जत नहीं मिलती थी, पर अभी बहुत इज्जत है, इज्जत इज्जत है। ठीक है ना। पहले यहाँ पर ट्रेनिंग करने भी इजिप्ट जाते थे लोग, आपको नहीं पता होगा शायद, अगर आप थोड़ा पढ़ोगे तो आपको पता लगेगा। तो यहाँ पर वर्ल्ड स्क्वॉश चैंपियनशिप इस बार तमिलनाडु में हुई और यहाँ पर इजिप्ट ने जीता है। ना अगली बात है कि मैस्कॉट कौन बना था नेशनल गेम्स का। अब भाई साहब ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बट क्या है ना, इसमें ये जो आदमी, मतलब आदमी कह रहा हूँ जानवर है, इसका नाम है मोगा। अब ये जो मोगा है, ठीक है ना, ये इंडियन बाइसन है और ये गोवा में ज्यादातर मिलता है, बट गोवा के अलावा भी मिलता है। मतलब एक्चुअली गोवा में तो इस बार नेशनल गेम्स हुए थे, मैं दोबारा बोलता हूँ, गलत बोल गया मैं। मोगा नाम का एक इंडियन बाइसन है। अब ये बड़ा न्यूज में था, क्यों? ये एक्चुअली ऑलमोस्ट एक्सटेंट होने की कगार पे है। कहां पर है? एक्सटेंट होने की कगार पे। ये कुछ ऐसा दिखता है मोगा, बड़ा तगड़ा बाइसन होता है, बड़ी अच्छी मसल्स होती हैं इसकी। और ये आपको ना तीन चार जगह मिलेगा, नागोरहोल, बांदीपुर और यहां पर मिलेगा, ठीक है, या इसे कह लें बी आर हिल्स। अगर मैप पे दिखाता हूं तब समझ में आएगा। नागरहोल ये रहा, स्टेट कौन सी है? कर्नाटका। बांदीपुर ये रहा, स्टेट कौन सी है? कर्नाटका। बी आर हिल्स ये रहा। तो ये तीन जगह पे मिलता है, एक तरह से ये आपका ट्रायंगल बन गया और इस ट्रायंगल वाले एरिया में मिलता है। और इस एरिया को हम क्या कहते हैं? ईस्टर्न घाट, वेस्टर्न घाट। कमेंट सेक्शन में बताओ, ईस्टर्न घाट या वेस्टर्न घाट, जल्दी बताओ। इस एरिया में आपको मिलता है ये, जल्दी बताओ, ईस्टर्न घाट वेस्टर्न घाट, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ यार कमेंट सेक्शन में, मजा नहीं आ रहा यार तुम्हारी बातों में, अब फुर्ती नहीं है, आलसी आदमी होते जा रहे हो तुम धरती के। जल्दी बताओ, ईस्टर्न घाट वेस्टर्न घाट, बोलो बालक। सर ये वेस्टर्न घाट है, ये क्या है? वेस्टर्न घाट है सर। और मुझे एक बात बताओ, वेस्टर्न घाट ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट होता है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट होता है या ट्रॉपिकल डेसिडियस फॉरेस्ट होता है? जल्दी सोच के बताओ। यहां पूरे टाइम बारिश होती रहती है या कभी कभार सूखा भी पड़ता है? जल्दी बताएं। जी हाँ, ये एक ट्रॉपिकल एवरग्रीन फॉरेस्ट है, ये आपको रटा होना चाहिए, इसलिए मैंने आपको बोला। बहुत बढ़िया। अगला है फाइडी वुमेन ग्रांड स्विस 2023 जो चेस हो रहा है, इसमें भाई साहब कौन जीता है? ठीक है ना, फाइडी जरा समझ लो भाई साहब, ये है फाइडी वाला जो था, ये जनाब वैशाली ने जीता है, मैंने आपको बताया भी था, ठीक है ना, वैशाली मैडम ने जीता है हमारी। और ये वैशाली मैडम अपने भाई के साथ इस साल न्यूज में बनी रही थी। तो राइट आंसर आपका क्या है? ए वैशाली। क्लियर है? बहुत टाइम बाद उन्होंने कुछ मेडल जीता है, वरना जीतने को मिलता नहीं है इनको, ठीक है। अगला सवाल है, which country cricket board has been suspended by ICC due to the government interference. हुआ क्या था, जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे उन्होंने कहा कि ये वाली जो आ, क्या नाम है, क्रिकेट क्रिकेट एसोसिएशन है वो करप्शन कर रही है। सिर्फ बोला, सिर्फ बोला, कोई प्रूफ नहीं, सिर्फ बोला और कह दिया अब ये जो एसोसिएशन है मेरे अंडर आएगी, मेरे अंडर आएगी, तुम्हारा कोई हाथ नहीं रहेगा इसमें। बाद में पता लगा जो वहां का सुप्रीम कोर्ट है उस देश का, उसने कहा ऐसा कुछ नहीं है, कोई करप्शन वरप्शन नहीं है, तुम वापस इनका हाथ इसी के हाथ में दे दो, वरना ये बैन रहेगी, सस्पेंड रहेगी, खेल नहीं पाएगी। सो आंसर है श्रीलंका। श्रीलंका के साथ ऐसा हुआ, श्रीलंका को बैन कर दिया गया था क्योंकि गवर्नमेंट का इंटरफेरेंस आने लगा था, ठीक है। और कोई भी कंट्री के साथ, आई थिंक अगर आपको याद आ रहा हो कुछ टाइम पहले इंडिया के साथ भी कुछ ऐसा ही हो गया था, याद आ रहा है किसी को? हाँ जी, हाँ जी, कुछ टाइम पहले हो गया था। अच्छा एक बात और, राजा भालेंद्र सिंह ट्रॉफी, राजा भालेंद्र सिंह ट्रॉफी जो होती है वो किसको मिली है, मतलब कौन से खेल से एसोसिएटेड है? तो भाई साहब नेशनल गेम से मिलती है, जो बेस्ट विनिंग टीम होती है उसको मिलती है, जो बेस्ट विनिंग टीम होती है उसको मिलती है। तो यहाँ पर बेस्ट विनिंग टीम थी महाराष्ट्र, नेशनल गेम में थी और उसको मिली है ये राजा भालेंद्र सिंह ट्रॉफी। अगला देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, best women athlete in national games कौन है? देख लो भाई साहब, ये हैं, ये दोनों हैं, इन दोनों को मिला है। अब आज से कुछ साल पहले क्या था, जिम्नास्ट नाम का जो खेल था ना, उसको कोई पहचान नहीं थी, पहचान नहीं थी। अगर आपको ओलंपिक्स याद आ रहा हो तो एक लेडी आई थी, उन्होंने आ, काफी नाम रोशन किया था, फोर्थ प्लेस तक गई थी वो। बट उसके बाद ना जिम्नास्ट में एक अब नया जो सूरज उगता हुआ दिख रहा है वो ये दोनों है, प्रणीति एंड शकुंतला। अगर आप इनकी ड्रेस देखोगे आपको ड्रेस देख के समझ में आ जाएगा कि यार इतनी चमकती धमकती ड्रेस जिम्नास्ट की ही होती है। क्लियर है? बिल्कुल सही जवाब। तो राइट आंसर क्या है भाई साहब यहाँ पर? C is the right answer, बिल्कुल सही जवाब। अगला सवाल ये है, पहले मैं ना एक काम करता हूँ, आंसर समझा देता हूँ उसके बाद। एक भाई साहब इंडिया के, इन्हें कहा जा रहा है Michael Phelps. Michael Phelps actually US के एक प्लेयर हैं जिनको मेडल लाने की बड़ी आदत है, जिनको ओलंपिक्स में एक बार पता नहीं कितने आठ बारह बाईस पता नहीं कुछ ऐसे मेडल मार के लेकर आए थे जो दुनिया के हाईएस्ट मेडल हैं एक ओलंपिक में। तो एक भाई साहब है श्री हरि नटराज, ये मेल एथलीट है, ओलंपिक स्विमर है और इस बार आठ गोल्ड वन सिल्वर और वन ब्रॉन्ज का मेडल उन्होंने मारा है। अब मुझे बता दो भाई साहब, ये नेशनल गेम्स में इनको बेस्ट मैन एथलीट किसको मिला होगा? जल्दी बताओ, सिंपल सवाल, जल्दी बताओ, सिंपल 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 सवाल, जल्दी बताएंगे। या मेरा मुंह थक गया बोलते बोलते। कभी कभी लगता है कि यार Shubham Varshney का एक कठपुतला बैठा दिया जाए और यहाँ साइड में मैं नेटफ्लिक्स चला लेता, मस्त काम होता। चलो जी आगे देखते जरा। First batter to score 50 ODI century, पहला बैट्समैन जिसने 50, सॉरी मैं गलत बोल गया, हुआ द फर्स्ट बैटर. भाई कॉल पे कॉल आती रही, बता रखा है नौ बजे के बाद कॉल नहीं करनी, कॉल आ रही है, कोई बात नहीं चलो। The first batter to score 50 ODI century वो कौन है, कौन है, कौन है, कौन है? तो भाई साहब फर्स्ट वो है विराट कोहली साहब, ठीक है ना, उन्होंने 50 सेंचुरी मार डाली है, बहुत बड़ी बात है ये। आगे चलते हैं जरा। अगला सवाल बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड से है, सरस्वती सम्मान अवार्ड है। पहला सवाल ये कि सरस्वती सम्मान अवार्ड कौन से फील्ड से एसोसिएटेड है? तो भाई साहब वो एसोसिएटेड है राइटिंग से। किससे? राइटिंग से, राइटिंग से। तो आपको राइटिंग में लिखना होता है, बट हाँ इतना ही है सरस्वती सम्मान अवार्ड, ठीक। नाउ राइटिंग में लिखना तो होता है। अब मुझे बताओ कि यहाँ पर मिला किसे है, इस बार मिला किसे, 2022 में किससे मिला था? तो ये मिला था शिवा संकरानी जी को मिला था ये। ये एक साल बाद मिलता है, 2022 का मिलना होगा 2023 में, ध्यान सुनना, 2022 का मिलेगा 2023 में, क्लियर है? तो ऐसा थोड़ा लेट लेट होता है इसका, बट इसको याद रखें। आगे देखें जरा, अगला है स्पिनोजा प्राइज। स्पिनोजा प्राइज क्या होता है, ध्यान से देखेंगे। स्पिनोजा जो प्राइज होता है वो एक साइंटिफिक अवार्ड होता है, ठीक है, और पहली बार किसी इंडियन को मिला है, डॉक्टर गुप्ता जी को मिला है, डॉक्टर ज्योतिता गुप्ता को मिला है स्पिनोजा प्राइज उनके काम के लिए, नीदरलैंड में उनको मिला है, क्लियर है। क्लाइमेट चेंज में अपना कंट्रीब्यूशन दिखाने के लिए इनको मिला है ये स्पिनोजा प्राइज। नाउ अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हद से ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये मेरे हिसाब से एग्जाम में आना चाहिए, आना चाहिए, आना चाहिए, आना चाहिए, आना चाहिए, आना चाहिए, आना चाहिए। ध्यान से देखना मेरी बात क्या कह रहा हूं मैं, नजर एकदम स्क्रीन पे।
Grand Order of Chain of Yellow Star ये प्रेसिडेंट मुर्मू को किसने दिया है? हमारे देश की जो प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, ये इनको अवार्ड किसने दिया है? तो बड़ा अजीब सा नेम है। जैसे मैं किसी से पूछूं Shubham Varshney आपका सर नेम क्या है, तो आप लिखेंगे सर नेम, राइट, ऐसे ही लिखेंगे। उसमें आप आई लगा दो तो ये सूरीनेम बन जाएगा, और जो सूरीनेम है वही कंट्री है जिसने प्रेसिडेंट मुर्मू को ये अवार्ड दिया है। अब सवाल आता है कि ये है कहां पर? ये आपको साउथ अमेरिका का मैप दिख रहा है, यहां पर है कंट्री। जूम करके देखो तो देखो ये रहा, बहुत ही छोटा कंट्री है सूरीनेम। सूरीनेम के राइट में फ्रेंच गुआना है और लेफ्ट में गुआना है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? और नीचे की तरफ है ब्राजील। क्लियर है? अगर आप मैप में देखोगे, बड़े वाले मैप में, तो आपको खाली नाम दिखेगा, कंट्री नहीं दिखेगी, इतना छोटा है ये। आई होप मेरी बात समझ में आ रही होगी। आई ला हड्डी चढ़ गई। चलो सर, अभी भी कुछ पेजेस पे प्रॉपर नहीं दिख रहा है। क्या नहीं दिख रहा है? अरे बेटा हल्का फुल्का तो चलेगा, ऐसा मत करो। मैं देखो यहाँ पर दिखा भी रहा हूँ, सूरीनेम के नीचे ब्राजील है, लेफ्ट में फ्रेंच गुआना है, राइट में फ्रेंच गुआना है और राइट में गुआना है। ऐसे मत करो यार, तुम तो मजाक ही उड़ा रहे हो कतई, हैं? तुम मुझे गायब ही कर दोगे। आई थिंक अब तो क्लियर हो गया होगा, अब तो चेहरा कवर करने वाली कोई बात नहीं थी बेटा यार, कहीं तो रखना पड़ेगा ना अपने चेहरे को, गायब कर दूं। अच्छा अगला सवाल, अगला सवाल 2023 में 25 अगस्त, कुछ महीने पहले ही प्राइम मिनिस्टर को Grand Cross Order of Honour मिला था। क्या मिला था? Grand Cross Order of Honour मिला था। वो कौन सी कंट्री से मिला था? कौन सी कंट्री से मिला था? वो कंट्री थी ग्रीस, ग्रीस को मिला था। अब देखो भाई, अब तुम्हें ना थोड़ा पागलपन होगा, अभी मैं बताता हूं कैसे। पहले मैं ये वाला, ये वाला क्वेश्चन कराता हूं, फिर तुमको समझ में आएगा। देखो गांधी पीस प्राइज अवार्ड किसको मिला है? तो देखो भाई साहब, ये मिला है गीता प्रेस को। क्यों मिला है भाई साहब? दुनिया में कुछ भी कोई सरकार आती रही हो, जो राइट नॉलेज थी गीता की, उसको एग्जैक्टली प्रिसाइज बताया गया। जैसे वो कोटी वर्ड था ना एक, आ, कोटी वर्ड था क्या था, मतलब गीता ने संस्कृत का जो ट्रांसलेशन है वो बहुत अच्छे से किया, एग्जैक्ट किया और उसको छापते रहे लगातार, इसलिए उसे गीता प्रेस को गांधी पीस प्राइज अवार्ड दिया गया है उनके कंट्रीब्यूशन के लिए। क्योंकि अगर वो ऐसा ना करते तो socio economic and political transformation में उनका कंट्रीब्यूशन अधूरा रह जाता। क्लियर है? तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए इनको ये अवार्ड मिला है। नाउ अगला है फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड किसको मिला है? ध्यान सुनेंगे, फ्रांस का हाईएस्ट अवार्ड किसको मिला है? तो भाई साहब वो मिला है मोदी जी को। क्या नाम है? Grand Cross of Legion of Honour. अब देखो भाई साहब, मोदी जी को अवार्ड मिलते रहते हैं, मेरी बात ध्यान सुनो, मोदी जी को मिलते रहते हैं अवार्ड, बहुत ज्यादा अवार्ड मिलते हैं भाई साहब इनको। मतलब बचपन में पढ़ाई में कुछ खास अच्छे नहीं थे और उन्हें घंटा नहीं सोचा होगा धरती पे कि जैसे ही पीएम बनेंगे दुनिया अवार्ड देने लग जाएगी, ये अवार्ड वो अवार्ड, ये ले वो ले, मतलब दुनिया का पागल हो जाएगा। देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ इनकी पागलपंती का कहाँ गया, लगाया था मैंने यार, कहाँ गया, यहाँ पर है। चलो कोई बात नहीं, अभी कराते हैं, थोड़ी देर में कराएंगे। बहुत अवार्ड मिला इनको, पहले करा दे भैया, बहुत सारी नॉलेज है। चलो आ, आ, कहाँ गया, हाँ, कौन सी डॉक्यूमेंट्री फिल्म है जिसको ऑस्कर अवार्ड दिया गया है for the best documentary short subject, 95th academy award. आप इसे अकेडमी अवार्ड्स भी कह सकते हैं, ऑस्कर अवार्ड भी कह सकते हैं। किसको मिला ये? ऑल दी ब्रीथिस को मिला है, एलिफेंट विस्पर को मिला है, मार्च ऑफ पेंगुइन को मिला है, फायर ऑफ लव को मिला है। भाई साहब मूवी का नाम है Whisper, the elephant whisper is the documentary जिसको ये अवार्ड मिला है, ठीक है ना। याद कर लो भाई साहब, एग्जाम में आने के 200% चांसेस हैं। अकेडमी अवार्ड और ऑस्कर अवार्ड आने के तो 200% चांसेस होते हैं। अब ये लास्ट टाइम ना CDS में आया, जहां तक मुझे याद आ रहा है। आरआरआर, आरआरआर एक ऐसी मूवी है जिसको दुनिया के सारे अवार्ड मिले, ऑस्कर मिला है, ग्रैमी मिला है, ठीक है ना, आ, सारे अवार्ड मिले हैं, बट एक अवार्ड नहीं मिला उसे, बीटा। बीटा अवार्ड क्यों नहीं मिला? वो यूके का है और यूके वालों की बड़ी बेइज्जती हुई थी इस वाली मूवी में, इस चक्कर में नहीं मिला है। अब सवाल ये कि इस मूवी का डायरेक्टर का नाम क्या है? एस एस राजमौली साहब, एस एस राजमौली साहब हैं। और गाना कौन सा था? नाटू नाटू, आपने सुना होगा, बहुत बढ़िया गाना, मजा आ गया होगा आपको, ठीक है, अंग्रेज भी नाचे इस पे जी बिल्कुल। अगला सवाल आपके सामने, who is the recipient of the wildlife sanctuary conservation award 2023? देखिए भाई साहब, इनका नाम है आलिया मिर, ठीक है, मुस्लिम लेडी है ये, और इनका कंट्रीब्यूशन बहुत ज्यादा है, हद से ज्यादा। भाई साहब जिन सांपों को देख के तुम डर जाते होगे ना, वो खेल लेती है इनसे, ठीक है ना। तुम सांपों को, तुम जैसे कुत्तों को हाथ लगाते हो ना, वैसे सांपों को हाथ लगाती है, बोलती है मेरा प्यारा बच्चा, मेरा लाल, मेरा दुलारा, ऐसे करके बात करती है। ये बताओ, आप यूट्यूब पे इनकी वीडियो देखो, आपको समझ में आएगा, बहुत ही कमाल की लेडी है। अच्छा अगला सवाल, नोबेल प्राइज अवार्ड किसको मिला है? ठीक है, ये सवाल आना बहुत ही ज्यादा तय है। और भाई साहब देखो इसमें आंसर क्या है, सी आंसर है, ध्यान से देखो, मेडिसिन के मिला है इनके लिए, के के को। मैं इसको के के मेनन करके याद कर रखा है जिससे मुझे याद रहे, ठीक है ना। के के मेनन जी की मौत हो गई है जहां तक मुझे पता है, नहीं नहीं के के मेनन तो जिंदा है। तो के के मेनन जी जिंदा रहने के लिए गोलियों का सहारा ले रहे हैं, इसलिए मैंने याद कर रखा है। दूसरा है भाई साहब सेकंड का केमिस्ट्री का मॉर्टन मेडल, देखो दोबारा से एमएम आ गया, ठीक है। तीसरा है यहां पर लिटरेचर का भाई साहब थर्ड का बी, जॉन फॉस।
ठीक, लास्ट है पीस का भाई साहब डी बीसी, एमसीबीसी वाला बीसी होता है ना, ये वो वाला बीसी है ये। तो भाई साहब पीस में मिला है बीसी का अवार्ड, बहुत गालियां खाई थी इसने, भाई की माँ की सबकी गालियां खाई थी, इसलिए इसको पीस का अवार्ड मिला है। कुछ नहीं, इसने हाथ नहीं उठाया इसलिए इसको मिला है। लिटरेचर में जॉन फॉस को मिला है, ठीक है ना। मेडिसिन में हम बात कर चुके हैं के के मेनन को, और लास्ट से केमिस्ट्री में एमएम को। क्या मेरी बात याद रहेगी? जल्दी बताएंगे, बहुत ही बढ़िया बात है। नाउ पहला सवाल एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल है, बहुत ही सिंपल है, AFCAT में भी आया, CDS में भी आया, NDA में भी आया है, आपका TA में भी आया है। पहला नोबेल प्राइज, नोबेल प्राइज था ना ये, हाँ, पहला नोबेल प्राइज किसको मिला था? उनको मिला था, उनका नाम है रविन्द्रनाथ टैगोर। और ये भी पूछा गया कौन से साल में मिला था, साल का नाम क्या है? 1913। क्लियर है? अब पूछते हैं the latest award which is given to whom, latest award किसको दिया गया है? तो भाई साहब वो दिया गया है अभिजीत बनर्जी को, अभिजीत बनर्जी को दिया गया है। और कंट्रीब्यूशन किसमें इसका? लिटरेचर में है, फिजिक्स में है, केमिस्ट्री में है, मेडिसिन में है, पीस में, इकोनॉमिक्स में। कितने क्राइटेरिया हो गए? 1 2 3 4 5 6, 6 क्राइटेरिया में मिलता है ये, और आपको याद होना चाहिए। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? जल्दी बताओ कमेंट सेक्शन में, एक बार फिर से देख लो भाई, देख लो भाई, देख लो, तुम बाद में मत कहना मेरे से, जल्दी बता दो, मुंह थक गया मेरा, जल्दी बताओ, अमरूद खा लें जरा, तुम्हारे चक्कर में खाना नहीं खाया मैंने, तुमसे मोहब्बत ना होती ना, कसम से बता रहा हूँ, अमरूद आधा खा के नहीं छोड़ता मैं, इतनी तेज भूख लग रही थी मेरे को। देख लिया? ये बताओ, नहीं बता पाओगे। देखिए कौन सी फिल्म है इंडियन फिल्म जिसको बेस्ट फिल्म अवार्ड मिला है? तो भाई साहब वो है कश्मीर फाइल। कश्मीर फाइल को वर्ल्ड में कोई रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिला है, वर्ल्ड को कोई भी रिकॉग्नाइजेशन नहीं मिला है। आपके आंसर होना है यहाँ पर कश्मीर फाइल। वहीं आरआर को इंटरनेशनल रिकॉग्नाइजेशन बहुत मिला है, इंडियन नहीं मिला है। आई थिंक ये सोच समझ के करा गया होगा, जब आरआर को सारे ही अवार्ड्स मिल गए थे तो सोचा होगा इंडिया में कश्मीर फाइल को अवॉइड क्यों करा जाए, ठीक है ना। तो आई थिंक मेरा मानना है, मतलब हो सकता है मैं गलत हूं, बट पता होना चाहिए। इसके डायरेक्टर का नाम क्या है?
विवेक अग्निहोत्री। क्या नाम है? विवेक अग्निहोत्री। और इस डायरेक्टर की जो बीवी है, if I am not wrong, ये जो बीवी है, ये बीवी है, आ, इनका बहुत बड़ा रोल है। बहुत टाइम लगा इसकी रिसर्च करने में। अगला है Jnanpith award, his work in which language? Damodar Mauzo है, उनको 57 ज्ञानपीठ अवार्ड मिला है। कौन सी लैंग्वेज में लिखने को मिला है? भाई साहब इनकी लैंग्वेज है कोंकणी। ऐसा है, ये जो ये पता होना चाहिए, ज्ञानपीठ अवार्ड होता है ये ना एक तरह का आउटस्टैंडिंग अवार्ड होता है लिटरेचर में। ये कह लो ये नोबेल प्राइज है लिटरेचर का, इंडिया का, लिखा भी है देखो। अब इसमें क्या होता है, हिंदुस्तान की अगर 22 लैंग्वेज में से किसी में भी आपका काम बेहतरीन निकलता है तो उसमें ज्ञानपीठ अवार्ड दिया जाता है। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यार 22 भाषाओं में अगर हम देखें, हिंदी प्रमुख है, इंग्लिश प्रमुख है, उर्दू प्रमुख है, बंगाली प्रमुख है और कुछ स्टेट की गिनी चुनी भाषाएं प्रमुख है। तो सारी 22 भाषाएं नहीं हो पाती हैं। मुझे नहीं लगता आप में से काफियों ने कोंकणी भाषा का नाम सुना होगा। क्लियर है? अगर आपने सुना है तो ये बता दीजिए कौन सी स्टेट के, मैं मान जाऊंगा, मजा आ जाएगा फिर अगर आप बता दो तो। ठीक, अब कोंकणी भाषा के राइटर थे ये हैं दामोदर मौजो, इनको अवार्ड मिला है, ये याद रखना, ज्ञानपीठ अवार्ड। क्लियर है? अगला सवाल, one of the most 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 important award, Dinanath Mangeshkar पुरस्कार इन सॉरी पुरस्कार इन 2023 किसको मिला है? तो भाई साहब उसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव। ये पूछा जाता है, हर साल पूछा जाता है। आशा भोसले जी को मिला है, विद्या बालन को मिला है, पंकज उधास जी को मिला है, ऑल ऑफ द अबव। अब सवाल आता है कि दीनानाथ मंगेशकर है कौन? ये है दीनानाथ मंगेशकर। 1900 में पैदाइश हुई, 1942 में आजादी से पहले, नहीं आजादी तो कब हुई थी, 1947 में, हाँ आजादी से पहले निपट लिए। अब जब ये जनाब निपट लिए तो ये कोई छोटे मोटे आदमी नहीं थे, मतलब बहुत ही लकी लोग होते होंगे जो अपनी मतलब म्यूजिक के अंदर उस समय में आजादी से पहले दुनिया घूम ले, और ये वही है। ठीक है, दुनिया घूमी इन्होंने। और ये मराठी थिएटर में थे, ठीक है ना, हिंदी क्लासिकल म्यूजिक में भी इनका बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूशन है। और ये लता मंगेशकर, आशा भोसले, मीना खेड़कर, उषा मंगेशकर, ठीक है ना, इनके ना फोर फादर हैं। मेरी बात ध्यान सुनो, फोर फादर यहां पर लिखा है, he is also the father of well known singer Lata Mangeshkar, Asha Bhosle, Meena Khedkar, Usha Mangeshkar and ये वाली भी जो है हृदयनाथ मंगेशकर। क्लियर है? तो इतने सारे मंगेशकर के फोर फादर हैं ये। तो आपको भाई साहब याद रखनी है बात, बहुत ही इंपॉर्टेंट अवार्ड है, पता होना चाहिए।
ठीक है, चलिए आगे देखिए। अब भाई साहब आ गया है ये वाला बहुत ज्यादा। Order of Nile is the highest civilian award in which country? Order of Nile highest civilian award कौन सी कंट्री का है? तो भाई साहब आपको क्या लगता है कौन सी कंट्री के हैं? क्या ये अफगानिस्तान के? जल्दी देख के बताएं। Order of Nile, Nile river कहाँ बहती है? इजिप्ट, इजिप्ट के हैं ये। क्लियर है, बिल्कुल सही जवाब। अब मेरी बात ध्यान सुनो, देखो यार मोदी जी को बहुत अवार्ड मिले हैं, बहुत ज्यादा, हद से ज्यादा अवार्ड मिले हैं। इतना अवार्ड का पता नहीं कर क्या रहे हैं वो, ठीक है। अब सवाल पता है क्या पूछा जाएगा, इनमें से कौन सी कंट्री, दोबारा बोल रहा हूं, इनमें से कौन सी कंट्री जिसमें से उनको अवार्ड नहीं मिला है, इनमें से कौन सी कंट्री जिसमें इनको अवार्ड नहीं मिला है, नहीं मिला है, नहीं मिला है, नहीं मिला है। तो भाई साहब देखो इनको सऊदी अरेबिया मिल चुका है, अफगानिस्तान में मिल चुका है, पैलेस्टीन में मिल चुका है। तो वेस्ट की जितनी भी इस्लामिक कंट्री है उसमें ये तीन कंट्री आती है। अच्छा, एक यूनाइटेड अरब अमीरात से मिल चुका है, क्लियर है। ऊपर में रशिया को मिल चुका है, इंडिया के इंडियन ओशन में मालदीव को मिल चुका है, बहरीन से मिल चुका है, इंडियन कॉन्टिनेंट से भूटान में मिल चुका है, क्लियर है। वेस्टर्न वर्ल्ड में यूनाइटेड स्टेट, फिजी, पपू, Papua New Guinea, Egypt, France और ग्रीस। तो भाई साहब ये आपको नाम याद रखने पड़ेंगे किस कंट्री से मिला है, ठीक है ना। अगर आपको नहीं याद हुए तो भाई साहब गड़बड़ हो जाएगी, लिख लो जरा, मेरे हिसाब से पेन पेपर उठा लो, बिना देखे लिखना है। पहला सऊदी अरेबिया है, दूसरा भाई साहब पैलेस्टीन था, यूनाइटेड अरब ऑफ इमारेट्स था, ठीक है। तीन तो ये हो गए, एक और है, अगर मैं मुस्लिम कंट्री की बात करूं मालदीव हो गया, इजिप्ट हो गया, ये मुस्लिम मुस्लिम कंट्री हो गया, ये मैंने खत्म कर दिया, ठीक। इसके बाद था यूनाइटेड स्टेट्स, यूनाइटेड स्टेट्स था, इसका दुश्मन रशिया था। फिर अगर मैं इंडियन कॉन्टिनेंट की बात करूं तो भूटान था, फिर बहरीन भी कह सकते हैं यहां पर। बहरीन के बाद वेस्ट में कौन सा था, फिजी था, फिजी के बाद फ्रांस है, फ्रांस के बाद ग्रीस है, ग्रीस के बाद और कौन सा है, बस हो गया। हाँ, एक पपुआ न्यू गिना है, पपुआ न्यू गिनिया, ठीक है, ये है। आई थिंक मेरी बात याद रहेगी। इसमें कहीं यूनाइटेड किंगडम नहीं है, यहां पर कहीं भी यूनाइटेड किंगडम नहीं है, जर्मनी नहीं है, याद रखना इस बात को। क्लियर है? ये तुम लोगों के मैसेज क्यों नहीं आ रहे, लकवा मार गया क्या?
आ रहे हैं, आ रहे हैं, जवाब आ रहा है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं जरा। अगला सवाल है कि सिक्सटी फिफ्थ रेमन मैग्सेसे अवार्ड किसको मिला है? पहले भाई साहब इस मैग्सेसे अवार्ड की बात कर लें जरा। मैग्सेसे अवार्ड ना एशिया का नोबेल प्राइज है, ध्यान सुनना, एग्जाम में डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। मैग्सेसे अवार्ड को एशिया का नोबेल प्राइज बोला जाता है। देखो कहीं ना कहीं आप ये बात समझो, जो डायरेक्टली नोबेल प्राइज है ना, उसकी कहीं ना कहीं जो इंक्लिनेशन था हमेशा वेस्टर्न वर्ल्ड पे ज्यादा था, ईस्टर्न पार्ट पे नहीं था, इसलिए मैग्सेसे अवार्ड का जन्म हुआ। ठीक है, अब सवाल ये आता है कि रैमसन मैग्सेसे अवार्ड किसको मिला है 2023 में? तो भाई साहब ये है वो फोटो, इसमें से एक हिंदुस्तानी का नाम है रवि, ठीक है ना, ये जनाब है। अब आपको रवि जी को ढूंढना है, रवि जी है क्या यहाँ पे? अरे ये रे यार रवि, ठीक है। अब मुझे रवि जी यहाँ पर मिल गए, ये रवि जी यहाँ पर हो गए। अब मुझे बताओ राइट आंसर क्या होगा, बोलो, क्लियर है? अब तुम्हें मुझे कमेंट सेक्शन में बताना है, अगर तुम बता सको, मुझे लगता है तुम बता पाओगे। रैमसे मैक्से अवार्ड जो रैमसन मैक्से हैं वो कौन सी कंट्री से हैं? दोबारा बोल रहा हूं, रैमसे मैक्से कौन सी कंट्री से हैं? अगर तुम बता दो मान जाऊंगा, मुझे नहीं लगता तुम बता पाओगे। जिगरा चाहिए, जिगरा बताने के लिए सवाल का जवाब है। कोई बंदा रैमसे मैक्से को बता सके रैमसे मैक्से कौन सी कंट्री से है? अब गूगल करके ही बता दो, मैं मान जाऊंगा। है कोई बंदा जिसमें इतना कूदा हो? ना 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 नहीं बता पाओगे। है कोई? देखिए भाई साहब, रैमसे मैक्से जो साहब थे ये फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ फिलीपींस है। क्या है? फॉर्मर प्रेसिडेंट ऑफ फिलीपींस। क्या मेरी बात समझ में आ रही है? Former president of Philippines, clear है? बिल्कुल सर, बात तो बिल्कुल समझ में आ रही है। What will be the honour of Satyajit Ray life time achievement award? Satyajit Ray कौन थे? पहली बात तो भाई साहब इनको देख लो आप, सत्यजीत राय थे कौन? कहाँ गए भाई सत्यजीत राय? कहाँ गए? फोटो तो डाली थी मैंने, कोई बात नहीं, सत्यजीत राय हम आपको अगली बार दिखाएंगे, उनकी फोटो लगता है गायब हो गई है। यार तुम्हारे कमेंट रुक क्यों जाते हैं? मेरी इसमें प्रॉब्लम आ गई है क्या? दिखना गायब हो जाते हो यार, बंद हो जाते हो तुम लोग, पता नहीं लगता।
ओके चलो देखो जी, सत्यजीत राय जो थे भाई साहब वो कौन थे? वो माइकल डुगलस, आपने सुना होगा शायद, नहीं सुना तो उनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड मिला है। एक्टर एंड प्रोड्यूसर हैं। अगर आप इनको ध्यान से देखेंगे तो शायद आपको स्पाइडरमैन मूवी में दिख जाएंगे, अगर मैं गलत नहीं हूं तो। सही कह रहा हूं क्या मैं? गलत कह रहा हूं मैं? जल्दी बताओ, कमेंट सेक्शन में डालो। चलो देखते हैं किसको पता है। आगे देखते हैं जरा, who has been nominated as the best global music performance. देखिए एक ना गाना आया था, ठीक है ना, अबंडेंस मिलेट करके, अबंडेंस एंड मिलेट, तो उसमें ना मोदी जी को ना मतलब एक रोल था, रोल कह लो यार, उनको लिया गया था, मोदी जी को फीचर करा गया था, ठीक है, और ये ग्रैमी अवार्ड तक पहुंचा है। तो ये बेस्ट ग्लोबल म्यूजिक परफॉर्मेंस है यहाँ पर इसकी, और यहाँ पर मिला है किसको, नाम तो बता दो उसका, फाल्गुनी शाह को। इन्होंने ये गाना बनाया जिसमें मोदी जी को फीचर करा गया था, तो भाई साहब इसको अवार्ड मिला, बहुत बड़ी बात है, ठीक है। नाउ आता है थीम्स। अब हम थीम्स नहीं करेंगे, हम यहीं पर रुक जाएंगे आज के लिए। आज के लिए मेरा मुंह भी थक गया है और हम यहीं रुक जाएंगे, ठीक है ना। तो यार कल NDA का सेमिनार है, NDA का एक बार सेमिनार कंडक्ट कर लूं मैं कल NDA वालों के साथ, कल व्हाट्सएप ग्रुप में मैसेज आएगा। आ, फिर ना परसों करेंगे, परसों भी नहीं करेंगे, तरसों करेंगे, तरसों वेनसडे को वीडियो रिलीज हो रही है, थर्सडे को हम लोग करेंगे। क्या बोल रहा हूं मैं, थर्सडे को हम करंट अफेयर दोबारा करेंगे, क्लियर है? या संडे को करें, तुम क्या बोलते हो यार, थर्सडे या संडे? एक क्लास हो लगेगी यार, एक क्लास हो लगेगी, खत्म हो जाएगा ये, क्या बोलते हो? डेट कौन सी पड़ रही है? आज है सत्रह, मुझे पहले ही करनी पड़ेगी ये। TA वालों को तो एग्जाम है जहां तक मुझे याद आ रहा है, कैलेंडर, TA वालों को तो एग्जाम है। क्या बोलते हो भाई लोग, कब कर लूं यार? कैलेंडर, कैलेंडर कहाँ गया? Calendar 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 calendar, Thursday यार, संडे को ना मुझे लग रहा है वो है, क्या नाम है वो यार, खोल के दिखा रहा, Calendar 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 calendar, हाँ भाई थर्सडे को करेंगे, थर्सडे को करेंगे, ट्वेंटी वन को करेंगे हम, इक्कीस तारीख को करेंगे, इक्कीस तारीख को, इक्कीस तारीख को, इक्कीस तारीख को, ठीक है। चलो इक्कीस तारीख को करेंगे। यार एक बात और मैं आपको बता दूं, देखो यार आपको ना पहली बात तो ऑफलाइन बैचेस मैंने स्टार्ट कर दिए हैं, आपको पता होना चाहिए, नहीं पता तो आपको बिल्कुल पता होना चाहिए, ठीक है। दूसरी बात ऑनलाइन बैचेस भी चालू हैं, ठीक, NDA CDS के। अब इसमें जो AFCAT का बैच है जिसके बारे में आज मैंने बात की थी, उसका उड़ान तेजस का रजिस्ट्रेशन ओपन है। और जिसको मुझसे पर्सनली बात करना हो तो यार हर वीडियो के नीचे मैं पर्सनल अपना नंबर देता हूं, उससे बात कर सकते हो। जो आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं, जो आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उनका ना बैचेस स्टार्ट हो चुके हैं रजिस्ट्रेशन, मतलब अभी तो चल रहा है CDS 1 2024, CDS second 2024 के रजिस्ट्रेशन चालू हो चुके हैं।
और हम वो जनवरी से ही चालू कर रहे हैं। तो अगर आप आना चाहो तो जनवरी से लेके अप्रैल तक हम आपके बैचेस एक बार खत्म करेंगे और फिर अप्रैल से लेके सितंबर तक एक बार रिवीजन बैचेस द्वारा चलेंगे जो CDS सेकंड 2024 में अप्लाई करना चाह रहे हैं। क्लियर है? बिल्कुल। तो आप मुझे कॉल कर सकते हो इस नंबर पे six P M to nine P M, कोई भी दिक्कत आ रही हो याद कर लेना मेरे को, ठीक है ना। कुछ लोग कह रहे थे यार सर अपने ऑफिस का यार वीलॉग वीलॉग बनाओ यार कुछ बढ़िया सा, तो यार वीलॉग वीलॉग बनाते हैं हम जरा, फिर हम तुमको बताते हैं, ठीक है ना, तुमको भी पता लगे भाई हम ऑफिस में कराते क्या है, बच्चे कैसे, ठीक है। और भाई देखो सिंपल से एक बात तुमको पता होनी चाहिए, Shubham Varshney की ऐप भी है, ठीक है ना, तुमको पता वता कुछ है नहीं, वैसे वेबसाइट पे भी जा सकते हो, प्ले स्टोर पे जाओ, प्ले स्टोर पे डालो self selection board, self selection board और डाला प्ले स्टोर, तो भाई साहब तुम्हारे पास ऐप आ जाएगी। भाई बनाई है हमने ऐप, ये देखो ऐसे ऐप आ जाएगी, मोबाइल पे डालना है तुमको, ठीक है। तीसरी बात, AFCAT के और CDS के बैचेस जो CDS 1 2024 है वो भी ओपन है। Crash course batches are open, दोबारा बोल रहा हूं, crash course batches are open. अगर आप चाहते हो आपका कोई एक सब्जेक्ट वीक है तो आप Offline ऑनलाइन दोनों आके आप वो कर सकते हो, and I am there for you, मैं आपका करवा दूंगा, ठीक है ना। So that's all from my side. इसकी PDF आपको कहाँ मिलेगी, व्हाट्सएप ग्रुप पे मिलेगी या टेलीग्राम पे मिलेगी, जहां जहां आप एडेड हो वहीं पर मिलेगी आपको। क्लियर है? और कोई बात किसी को मेरी जान पूछना हो? क्लियर है? जो CDS का व्हाट्सएप ग्रुप, अच्छा एक बात और, मान लो तुमको CDS का व्हाट्सएप ग्रुप चाहिए, कहाँ गया पेन, कहाँ गया मेरा पेन, भाग गया भाई, हाँ ये रहा। मान लो CDS का व्हाट्सएप ग्रुप चाहिए ना तुमको, CDS का अगर व्हाट्सएप ग्रुप चाहिए तो ये वाला नंबर या ये वाला नंबर, किसी पे भी जाकर ना आप CDS लिख दो, आपको मिल जाएगा। या मान लो AFCAT का चाहिए तो इस नंबर पे जाके AFCAT रिप्लाई कर दो, AFCAT का मिल जाएगा। या आप TA का चाहिए तो TA टाइप कर दो, आपको TA का मिल जाएगा, ठीक है। चलो मैं लेता हूँ आपसे विदा, जय हिंद, take care, bye bye, bye bye. मजा आया तो भाई साहब बता दो एक बार जरा, मिठाई कौन कौन खिला सकता है अगर तुम्हारा सिलेक्शन हो गया तो, है कोई? हाँ यार प्रियांशु स्टार्ट कर रहे हैं यार Offline बैचेस हम, आप आ जाओ, अगर आपको बात करनी हो मुझे कॉल कर लेना कल आप, I will there to talk to you, ठीक है। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। और याद रखो यार, आपको बिल्कुल भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए, आपको सिंपल कॉल करना है। आप ये मत सोचो कौन सा बैच लेना है, क्या करना है, just give me a call between six P M to nine P M, बैठ के बात करेंगे, जो तुम्हारी पहले समस्या है पहले उसे रिजॉल्व करेंगे। बैचेस तो अपना आप ज्वाइन होते रहेंगे, ठीक है ना, उनका मत सोचो, पहले बात करो, रिजॉल्व करो, तुम्हें कॉन्फिडेंस लो अपने अंदर और फिर ज्वाइन करो, ठीक है। चलो यार मैं तो निकलता हूँ, ठीक है ना। मिठाई का साले तुमने बताया नहीं कौन है जो मिठाई खिला सकता है जो सिलेक्शन होने पे है कोई जिसमें कूदा देसी घी की मिठाई खिला सके?
गुड नाइट यार, गुड नाइट, गुड नाइट। चलो क्या बात, खुशबाग ने एक सेकंड में कहा सर बिल्कुल सर हम खिलाएंगे। कैसी बात कर दिया आपने, कैसी बात कर दिया आपने, गेम ओवर। चलो बाय। क्या बात, अरिजीत भी कह रहा मिठाई खिलाएंगे। चलो यार बढ़िया बात है, खिलाओ तुम मिठाई मिठाई यार। मेरठ वेरठ आया करो यार तुम, तुमको पता है तुम सिंपल गूगल पे डालोगे ना Self Selection Board, रास्ता तक मिल जाएगा तुम्हें। सिंपल तुम्हें Self Selection Board डालना, सिंपल सिंपल तुमसे कह रहा हूँ कि मुझसे नहीं डलना क्या। Self Selection Board देखो आ गया गूगल पे, एक झटके में भाई साहब। चलो यार ठीक है ना, चलते हैं यार, बाय बाय। अरे एंड बटन कहाँ से आता है यहाँ पे, ये रहा।